हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे थे एक और बेहतरीन कॉमिक्स जिसका नाम है Hatyara Briefcase. ये इसका पहला पेज आप देख सकते हैं दोस्तों। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। रंजीत कुमार पेशेवर अपराधी है, लेकिन यह बात बहुत कम लोग जानते हैं। आज वह अपने एक प्रतिद्वंदी अपराधी को मौत के घाट उतारने के लिए एक टाइम बम तैयार कर रहा है। बम तो तैयार हो गया, अब इसे ब्रीफकेस में फिट कर देता हूँ। एक सलेटी रंग के ब्रीफकेस में उसने बम फिट किया। राणा की कार को उड़ाने के लिए यह बम काफ़ी है। कार के साथ मेरे दुश्मन राणा के भी चीथड़े उड़ जाएँगे। इस वक्त सुबह के नौ बजे हैं। बम मैं दोपहर एक बजे का टाइम लगा देता हूँ। थोड़ी देर बाद वह बम वाला ब्रीफकेस उठाए सड़क पर जा रहा है। राणा की कार उसके दफ्तर के बाहर खड़ी रहती है। यह ब्रीफकेस उसकी कार में रख दूँगा। पौने एक बजे राणा नियमानुसार लंच के लिए घर जाएगा। दफ्तर से घर तक पहुँचने में उसे आधा घंटा लगती है, यानी जब वह बीच रास्ते में होगा तो बम फट जाएगा और मेरा दुश्मन समाप्त हो जाएगा। बस की प्रतीक्षा करना सबसे बोर काम है और इस क्षेत्र में तो बस की सर्विस भी बहुत खराब है। तभी तीन युवक मुँह पर रुमाल बांधे वहाँ आ धमके। डाकू आई, यह तो लुटेरे लगते हैं। और उन्होंने लूटपाट मचा दी। मेरी चैन चुपचाप, वरना छुरी मार दूँगा। ला यह पर्स दे। आई। फिर उन तीनों ने राणा को घेर लिया। तेरे पास क्या है? यह ब्रीफकेस दे। नहीं। तभी एक गुंडे के मुख से रुमाल खिसक गया और रंजीत ने उसका चेहरा अच्छी तरह से देखा। गुंडों ने उसका ब्रीफकेस झटक लिया और भाग खड़े हुए। ए ठहरो, उस ब्रीफकेस में। लेकिन वह तुरंत ही खर खामोश हो गया क्योंकि वह नहीं कह सकता था कि ब्रीफकेस में बम है। साढ़े नौ बजे हैं, ठीक साढ़े तीन घंटे बाद बम फट जाएगा। लुटेरे पलक झपकते ही भागकर गायब हो गए। रंजीत परेशान परेशान सा खड़ा रह गया और महिलाएँ शोर मचा रही थी, हाय मुझे लूट लिया, अरे कोई उन लुटेरों को पकड़ो। महिलाओं का शोर सुनकर आसपास के रिहायशी मकानों से लोग निकल आए। क्या हुआ? हम लूट गए, वह मेरे सोने की चैन ले गया, मे और मेरा पर्स और इन भाई साहब का ब्रीफकेस। ओह, बहुत बुरा हुआ। तभी पुलिस का एक गश्ती जीप वहाँ पहुँच पहुँच गई और एक युवक इंस्पेक्टर दो सिपाहियों के साथ नीचे उतरा। क्या हो रहा है यहाँ? वारदात के बारे में जानकर इंस्पेक्टर ने महिलाओं का बयान डायरी में नोट किया। एक सोने की चैन और एक लेडीज पर्स जिसमें पाँच सौ रुपये थे। उन भाई साहब का ब्रीफकेस भी ले गए हैं वो। मुझे यहाँ से खिसक लेना चाहिए। लेकिन इंस्पेक्टर पहले ही उसके निकट पहुँच गया। आपके ब्रीफकेस में क्या सामान था? का कुछ नहीं। रंजीत बुरी तरह घबरा गया था। कुछ नहीं क्या मतलब? मेरा मतलब है कोई कीमती चीज़ नहीं थी, कुछ बेकार से कागज़ थे, एक पत्रिका थी, बस। इंस्पेक्टर ने डायरी में नोट कर लिया, फिर पूछा, आपका क्या नाम है और साथ ही पता भी बताएँ। मुझे अपना असली नाम और पता नहीं बताना चाहिए। तभी रंजीत के लैंडलॉर्ड रिटायर्ड रिटायर्ड कर्नल सिंह वहाँ पहुँच गए। अरे मिस्टर रंजीत, क्या हुआ? क्या हंगामा है यह? धिक्कार है, यह बूढ़ा क्यों आ गया? क्यों हमारा? इंस्पेक्टर कर्नल सिंह से परिचित था। यह लूटपाट की वारदात हो गई है कर्नल साहब, लुटेरे इनका ब्रीफकेस ले गए हैं। आप इन्हें जानते हैं? हाँ, यह मेरे किराएदार हैं, मेरे मकान की ऊपरी मंजिल में रहते हैं। मरवा दिया बुढ़े ने। तभी एक महिला निकट आई। उन्होंने उन्होंने एक लुटेरे का चेहरा भी देखा था। जब वह ब्रीफकेस छीन रहा था तो उसके मुँह पर बंधा रुमाल खिसक गया था। फिर तो आप लुटेरे की शिनाख्त कर सकते हैं। अपना पूरा नाम और पता लिखवाइए। रंजीत को अपना नाम और पता लिखवाना पड़ा। उधर वह तीनों लुटेरे एक पुराने खंडहर में जाकर रुके थे। पर्स में पाँच सौ रुपये हैं, चैन भी हजार हजार बारह सौ की है। ब्रीफकेस में देखें क्या है। जिस लुटेरे का चेहरा रंजीत ने देखा था उसका नाम राजा था। वह ब्रीफकेस खोलने की कोशिश कर रहा था। इसका ताला बड़ा अजीब है, बल्कि इसमें दो ताले हैं, एक नम नंबरी और एक सादा, आसानी से नहीं खुलेगा। लगता है इसमें काफ़ी माल है। यह तो खुलने पर ही पता चलेगा। यह ब्रीफकेस हमें दे दो राजा, और तुम यहाँ पाँच सौ रुपये लेकर फूटो यहाँ से। यह क्या बात हुई? माल माल में बराबर का हिस्सा लेना चाहिए। पहले ब्रीफकेस खुलाने खुलने दो फिर बहस ना करो। ब्रीफकेस हमें दे दो, मैं तुम्हारा बॉस हूँ, तुम्हें मेरा आदेश मानना ही होगा। मैं तुम्हें बॉस नहीं मानता। यह ब्रीफकेस मैंने छीना, इसीलिए इस पर मेरा अधिकार है। तेरे अधिकार की तो ऐसी की तैसी। और फिर उन दोनों ने ब्रीफकेस छीनने के लिए राजा पर हमला कर दिया। ढिशुम। राजा भी उठकर दोनों से भिड़ गया। ढिशुम तड़ाक। साले मुझ पर हाथ उठाता है, मार दो साले को। लेकिन राजा कमज़ोर नहीं था। उसने चाकू का वार कलाई पर रोका और ढिशुम ओह, फिर दूसरे पर छलांग लगाई। सालो राजा को कमज़ोर समझते हो? आई। चाकू वाले ने फिर हमला किया, लेकिन खुद ही अपने चाकू का शिकार बन गया। आई। उसकी लाश उठाकर उसने दूसरे गुंडे पर दे मारी। उफ। राजा के सिर पर खून सवार हो चुका था। उसने एक बड़ा पत्थर उठाकर उसके सिर पर दे मारा। आई। दोनों मर चुके थे। अब मुझे यहाँ से फूट लेना चाहिए। उसने सिर्फ़ ब्रीफकेस उठा लिया था, चैन और रुपए को उसने नहीं छुआ। ब्रीफकेस लेकर वह खंडहर से बाहर आया और एक तरफ़ को चल दिया। कहीं आराम से बैठकर ब्रीफकेस खोलूँगा। बम फटने में अब केवल ढाई घंटे शेष थे। उधर राजा के जाते ही कुछ बच्चे खंडहर में खेलने के लिए पहुँचे। आए, देख लाश, खून।
डरकर वह चिल्लाते हुए खंडहर से बाहर भागे, खून, खून, अंदर दो लाश है। और कुछ ही देर में खंडहर में पुलिस पहुँच गई। इंस्पेक्टर वही था जिसने बस स्टैंड पर रंजीत का बयान लिया था। लेडीज पर्स, पाँच सौ रुपये और सोने की चैन। ऐसा लगता है यह वही लुटेरे हैं। लेकिन वह तो तीन थे सर। तीसरा अब कातिल बन गया है। उन्होंने एक ब्रीफकेस भी लूटा था। मेरे विचार है माल के बंटवारे पर इनमें झगड़ा हुआ होगा और वह तीसरा इन दोनों की हत्या करके ब्रीफकेस लेकर भाग गया है। उधर रंजीत कर्नल सिंह के पास बैठा बोर हो रहा था। साथ ही वह कुछ घबराया हुआ भी था। पता नहीं वह लुटेरे ब्रीफकेस लेकर कहाँ गए होंगे। अगर वह बम फट गया या वह गुंडे पुलिस के हाथ पड़ गए तो मुझे पुलिस के जवाब देने मुश्किल हो जाएगा। इधर यह बुढ़ा मुझे उठने ही नहीं दे रहा है। मैंने तुम्हारे लिए बढ़िया कॉफ़ी बनवाई है रंजीत। काश उन गुंडों ने ब्रीफकेस खोल लिया हो। केवल इसी सूरत में बम फटने से बच सकता है, क्योंकि लुटेरे या तो बम को बेकार कर देंगे या फिर कहीं। तभी दरवाजे की घंटी बजी। ट्रिन ट्रिन, मैं देखता हूँ। दरवाजे पर एक पुलिस कांस्टेबल खड़ा था। मिस्टर रंजीत कुमार यहीं रहते हैं? हाँ, वह मेरे किराएदार हैं, लेकिन इस वक्त मेरे साथ ही हैं। कर्नल सिंह उसे ड्राइंग रूम में ले आए। सिपाही और गॉड, तो क्या उन्होंने ब्रीफकेस बरामद कर लिया? यह रहे मिस्टर रंजीत। आपको मेरे साथ पुलिस स्टेशन चलना होगा मिस्टर रंजीत। क्या वह ब्रीफकेस मिल गया है? भय के कारण उसका स्वर कांप रहा था। ब्रीफकेस तो नहीं मिला है, लेकिन दो लुटेरों की लाश मिल गई है। उनके ही एक साथी ने उनकी हत्या कर दी है। इंस्पेक्टर साहब ने आपको उनकी शिनाख्त करने के लिए बुलाया है। लेकिन मेरे पास इस वक्त समय नहीं है। इंस्पेक्टर साहब ने बुलाया है तो आपको चलना ही पड़ेगा। हाँ रंजीत, तुम्हें जाना चाहिए। कानून की मदद कर, करना हर शरीफ शहरी का फर्ज होता है। चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। यह बुढ़ा मरता भी तो नहीं। इसी के कारण मुझे पुलिस को अपना असली नाम और पता बताना पड़ा था। पुलिस स्टेशन पहुंचकर रंजीत ने लाश को देखा। नहीं इंस्पेक्टर साहब, इनमें वह लुटेरा नहीं जिसका चेहरा मैंने देखा था। इसका मतलब है वही लुटेरा कातिल है। अब उसकी शिनाख्त के लिए हमें आपकी मदद की ज़रूरत रहेगी। मैं बार बार पुलिस स्टेशन नहीं आ सकूंगा। आना तो आपको पड़ेगा ही। जब हम उस कातिल लुटेरे को पकड़ेंगे तो आपका ब्रीफकेस भी बरामद होगा। वहीं लेने लेने आ जाइएगा। ब्रीफकेस के जिक्र से ही रंजीत कांप कर रह गया। उधर राजा ब्रीफकेस लिए हुए एक शराबखाने के सामने पहुंचा। एक पैक विस्की पीनी चाहिए ताकि दिमाग से हत्याओं का बोझ उतरे। बम फटने में अब केवल दो घंटे शेष थे। वह भीतर प्रविष्ट हुआ। इस उस कोने वाली टेबल पर बैठता हूँ। आराम से बैठने के बाद उसने विस्की का ऑर्डर दिया। ब्रीफकेस को यहीं खोलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ब्रीफकेस के ताले बहुत पेचीदा थे। तार से भी नहीं खुल रहा।
दूर मेज पर बैठा बिल्ला नाम का गुंडा राजा की यह हरकत देख रहा था। लगता है यह लौंडा ब्रीफकेस कहीं से चुरा कर लाया है। चोरी के माल में अपना हिस्सा भी होना चाहिए। अभी लौंडे से बात करता हूँ। क्यों बेटे, ब्रीफकेस से कुश्ती लड़ रहे हो? अपना काम करो तुम। बिल्ला उसके सामने बैठ गया। यह ब्रीफकेस तुम्हारा नहीं है, कहाँ से उड़ाया? क्या बकवास है, यह मेरा अपना ब्रीफकेस है। अगर यह तुम्हारा है तो इसे तुम खोलने के लिए इतने बेताब क्यों हो? अपना हाथ पीछे रखो। ओए छोकरे, मेरा नाम बिल्ला है। मैं उड़ती चिड़िया के पंख गिन लेता हूँ और मुझे तेरे जैसे पिद्दे की गर्दन मरोड़ने में कतई कोई परेशानी नहीं होगी। क्या क्या चाहते हो तुम? यह ब्रीफकेस। लेकिन यह तो मेरा है, इसमें मेरे कपड़े हैं। तभी। डाकू, कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा और सब बिल्कुल खामोश रहेंगे। तुम पहले काउंटर से कैश जमा कर लो, मैं सबको कवर करता हूँ। ओके। रिवाल्वर छाती से लगते ही बारमैन ने सारा कैश उसके हवाले कर दिया। ले लो सब, लेकिन गोली मत चलाना। फिर उन्होंने ग्राहकों को लूटा। घड़ी भी उतारो। अंत में वह राजा की टेबल पर पहुँचा। तुम्हारे पास क्या है, निकालो। को, कुछ नहीं है। यह ब्रीफकेस दो। नहीं। साले, आँख में गोली मारकर कान से निकाल दूँगा। तड़ाक। जल्दी करो, बहुत देर हो गई है। बस चलते हैं। और फिर ला इधर। अब चुप रहने में ही भलाई है। चलो अब सब दीवार की ओर मुँह कर, मुँह करके एक लाइन में खड़े हो जाओ। तुम वहीं काउंटर पर हाथ हाथ रखो, खड़े रहो। अगर कोई पाँच मिनट से पहले बाहर आया तो मारा जाएगा। लेकिन इसके उनके बाहर निकलते ही बिल्ला दौड़कर दरवाजे पर पहुँचा। नीली मारुति वैन, इनका एक और साथी भी है। फिर वैन तेज़ी से रवाना हो गई। बम फटने में अब केवल अस्सी मिनट शेष था। जल्दी पुलिस को फ़ोन करो, लुटेरे नीले रंग की मारुति वैन में फरार हुए हैं, वह तीन थे। बारमैन उसके बोलने से पहले ही फ़ोन उठाकर नंबर घुमा रहा था। पुलिस के आने तक कोई यहाँ से नहीं जाएगा। लेकिन मुझे जाना है, मैं यहाँ नहीं रुक सकता। तुम्हारा रुकना तो बहुत ज़रूरी है बेटे, लुटेरे तुम्हारा ब्रीफकेस ले गए हैं। क्या तुम उसकी रिपोर्ट नहीं लिखवाओगे? नहीं, उसमें कोई खास चीज़ नहीं थी, सिर्फ़ कुछ पुराने कपड़े थे। फिर भी तुम उन, तुम नहीं जा सकते। हम सबने डकैती अपनी आँखों से होते देखी है। पुलिस के लिए हमारा बयान ज़रूरी है। बैठ जाओ चुपचाप। पुलिस को मैं क्या बताऊँगा? कुछ ही देर में पुलिस इंस्पेक्टर अपने सहयोग सहायकों के साथ पहुँच गया। पहले एक व्यक्ति सारी घटना विस्तार से बताएँ, मैं बताता हूँ। बिल्ला ने बताया, मैं तो इस लड़के से बातें कर रहा था, इतने में दो नकाबपोश रिवाल्वर लिए हुए अंदर आए और सबका सफाया करके चले गए। कैश बॉक्स खाली कर लिया, सबके पर्स और घड़ियाँ छीन ली, इसका ब्रीफकेस भी छीन छीन कर ले गए।
चलिए दोस्तों, इस कॉमिक्स का पहला भाग यहाँ समाप्त करते हैं। मिलते हैं इसके दूसरे भाग में। कहानी काफ़ी अच्छी लग रही है और अभी तक आपने लाइक नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कर दें। चलिए मिलते हैं इसके दूसरे भाग में, तब तक के लिए धन्यवाद, विदा।